दोस्तों आज हम बात करेंगे कुछ ऐसे टॉपिक के बारे में जिसके बारे में शायद आपने पहले कभी सुना ना हो हम बात करेंगे भुट्टे के रेशों से बनी चाय के फायदों के बारे में इस पे विस्तार में बात करने से पहले आप सब का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल सात्विक सहत में जहां हम आपको अच्छे लाइफ स्टाइल, अच्छे जीवन जीने और डेली लाइफ के इंटरस्टिंग फैक्ट्स शेयर करते हैं ताकि आप रोग मुक्त रह सकें और अपने जीवन में आगे बढ़ सकें बुस्तों भुट्टे के पत्तों के नीचे जो रेशे होते हैं आम तोर पर लोग उन्हें फैंक देते हैं जबकि सेहत के लिए ये रेशे वरदान से कम नहीं होते भुट्टे के रेशे से बनी चाय पीने से सेहत को कई फाइदे मिल सकते हैं, आएए जानते हैं इन फाइदों के बारे में, सबसे पहले किड़नी स्टोन खत्म करने में ये फाइदमन होता है, बुट्टे के रेशों से बनी चाय बुडी से टॉक्सिन्स निकाल कर किड़नी को हेल्दी रखती हैं, और किड्नी स्टोन के खत्रे से भी बचाती यह चाय यूरिन इंफेक्शन में भी है फायदे मंद। बुट्टे के रेशों की बनी चाय में एंटी इंफ्लामेटरिक गुण होते हैं जो यूरिन इंफेक्शन और अन्य बैक्टीरियल इंफेक्शन के जोखिम को कम करते हैं। यह एक इम्मुनिटी बूस्टर भी है। है वजन घटाने में भी सहायक है। दोस्तों मुटापा कम करने के लिए भी भुट्टे के रेशों की बनी चाय फायदे मंद हो सकती है। इसमें मेटबॉलिजम बूस्ट करने वाले गुण होते हैं जो फैट बर्न करने के लिए बहुत मदद करता है। यह चाय करे कम करने में सहायक होता है। बलड शुगर और डाइजेशन में भी यह है कारगर। दोस्तों भुट्टे के रेशों में मौजूद फाइबर और पोटेशियम बलड शुगर को नियंतरी तकने के साथ साथ डाइजेशन के लिए भी बहुत फायदमंद होते हैं। आए जानते हैं भुट्टे के रेशे की चाय बनाने की विधी। उबलते हुए पानी में भुट्टे के रेशे डाल दें। इसे तब तक उबलने दें जब तक पानी का रंग पीला ना हो जाए। इसके बाद इसे चान कर इसमें स्वादनुसार नीम्बू वशहद मिला लें। और इसक लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें हमारा चैनल साथविक सहत, ताकि हम आपको प्रोचसाहित कर सकें अच्छा जीवन जीने के लिए इसके इलावा, अगर आपको भुट्टे के रेशो से जुड़ी कोई जानकारी है, तो नीचे कमेंट सेक्षन में हमें जरूर बताएं तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए आपका दिन शुब हो